हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो यहाँ पर दोस्तों एमपी पुलिस न्यू अपडेट आपको यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ कि दोस्तों बहुत ही अच्छी अपडेट है जो आपने शायद नोटिफिकेशन में नहीं देखी होगी या इससे पहले आपको पता नहीं रहा होगा। पता रहा होगा तो दोस्तों बहुत अच्छी बात है। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं एमपी पुलिस में अब पहली बार वेटिंग लिस्ट लगने वाली है, यानी कि रिजल्ट आएगा तो यहाँ पर वेटिंग ली जाएगी, कितने प्रतिशत लड़कों को यहाँ पर लिया जाएगा और इसके क्या फ़ायदे होने वाले हैं, पूरी जानकारी आपको विथ प्रूफ दिखाने वाले हैं दोस्तों। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि न्यू अपडेट आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं ये एमपी पुलिस का नोटिफिकेशन है जो कि 26 छः से एग्ज़ाम आपके यानी कि फॉर्म आपके चालू हुए थे और उसके साथ साथ 12 आठ से आपके यहाँ पर एग्ज़ाम जो है वो चालू हुए थे। यहाँ पर एग्ज़ाम ख़त्म हो चुके हैं। एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आंसर की भी आ चुकी है और आंसर की आने के बाद आपकी आपत्तियाँ भी दर्ज हो गई हैं। अब बात आपकी रिजल्ट तक की है कि रिजल्ट आपका कब आएगा। उससे पहले आप ये नोटिफिकेशन में जो दिया गया है इस पॉइंट को आप पढ़िए। यहाँ पर पॉइंट क्या है दोस्तों, प्रतीक्षा सूची सामान्य प्रशासन विभाग के आदेश क्रमांक सी थ्री नाइन दो हज़ार सोलह वन थ्री दिनांक दस दस सोलह के अनुसार विज्ञापित विज्ञापित पदों की संख्या के पंद्रह प्रतिशत अभ्यर्थियों की प्रतीक्षा सूची बनाई जाएगी, जो कि परिणाम घोषित होने से एक वर्ष अथवा नवीन परीक्षा के परिणाम घोषित होने तक जो पहले भी पहले हो प्रभावी रहेगी। रिक्त पदों की पूर्ति इस प्रतीक्षा सूची से की जाएगी। क्या होता है दोस्तों, जैसे कि आपके एमपी पुलिस में मान लीजिए सात हज़ार प्लस आपके पद है, सात हज़ार में मान लीजिए दोस्तों सात हज़ार प्लस हैं, बहुत बच्चों ने एग्ज़ाम क्वालिफाई किया, पीएसटी फिजिकल क्वालिफाई कर लिया, अच्छे नंबर आ गए। उसके साथ साथ कुछ ऐसे रहते हैं दोस्तों, सब निकलने के बाद उनका सिलेक्शन होने के बाद सात हज़ार में मान लीजिए कि पंद्रह सौ ऐसे अभ्यर्थी हैं जो इस पोस्ट को ज्वाइन नहीं कर रहे हैं। ज्वाइन नहीं कर रहे हैं तो क्या होता था पहले, ये जो पंद्रह सौ पद हैं वो खाली रह चुके, यानी भरे नहीं। जब तक इसकी नई भर्ती नहीं आएगी तो ये पद जो है भरे नहीं जाएंगे। इसलिए दोस्तों यहाँ पर कुल भर्ती का यहाँ पर पंद्रह प्रतिशत लिया जाएगा। जैसे कि अगर पंद्रह सौ पद खाली हैं, जैसे सात हज़ार भर्ती हैं दोस्तों, तो अन्य अभ्यर्थी को इस सात हज़ार का पंद्रह प्रतिशत यहाँ पर वेटिंग लिस्ट लगाई जाएगी। पंद्रह प्रतिशत वेटिंग लिस्ट लगाई जाएगी और कब तक मान्य रहेगी, एक साल तक या नवीन भर्ती आने के तक, या जो पहले हो जाए वहाँ तक ये जो है प्रतीक्षा सूची वो मान्य रहेगी। और उसके साथ साथ क्या रहेगा दोस्तों कि जैसे जो कैंडिडेट एमपी पुलिस ज्वाइन नहीं करता है या पद खाली हो गया है तो प्रतीक्षा सूची से उसको उठा लिया जाएगा, ताकि बार बार दोस्तों अभ्यर्थी को भी परेशानी ना हो। पहले क्या होता था दोस्तों, इसमें वेटिंग लिस्ट है नहीं लगती थी। अब जैसे कि अब यह है पहली बार हो रहा है एमपी पुलिस में, ये पहली बार हो रहा है, इससे पहले वेटिंग नहीं लगाई जाती थी। तो वेटिंग के जितने पद होगा, यानी कि जितने आपके पद हैं उसका पंद्रह प्रतिशत, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, उसका पंद्रह प्रतिशत दोस्तों वेटिंग लगाएंगे या वेटिंग में इनको रखा जाएगा। ये जो है एक साल या अगली भर्ती आए आने तक के लिए मान्य रहेगी। उसके साथ साथ क्या होता था दोस्तों, जैसा कि अभी मैं बताया कि कुछ लोगों का रिटर्न क्वालिफाई हो गया, पीएसटी फिजिकल क्वालिफाई हो जाता था, लेकिन वो फाइनल में नाम आने के बाद उसे ज्वाइन नहीं करते हैं। कुछ लोग रहते हैं जो ज्वाइन नहीं करते हैं, तो ज्वाइन नहीं करते तो वो पद क्या रहते थे, वो पद हो जाते थे खाली, खाली हो जाते थे और वेटिंग इसमें लगती नहीं थी पहले। अब क्या होगा, पंद्रह प्रतिशत वेटिंग देके अब जो खाली पद रहेंगे वो इनसे ले लिए जाएंगे, इनसे भर लिए जाएंगे, यानी कि इनमें रखा जाएगा। उसके साथ साथ जैसे आज भी होता है दोस्तों, एसएससी जीडी में होता है, एसएससी जीडी या एसएससी की कोई भी भर्ती ले ले, इसमें दोस्तों मान लीजिए कि पचास हज़ार वैकेंसी है, कुछ व्यक्ति इसमें पीएसटी में निकल गए, कुछ दोस्तों फेल हो गए, कुछ मेडिकल में फेल हो गए, तो इसमें क्या होता है, वेटिंग नहीं लगती, यानी कि वो भर्ती खाली मतलब खाली, अगले बार जब नई भर्ती आएगी तभी लगेगी, नहीं नहीं लगेगी। ये पॉइंट आप देख लीजिएगा, आपके एमपी पुलिस में सोलहवां पॉइंट है दोस्तों, प्रतीक्षा सूची। ये एक अच्छी अपडेट है मध्य प्रदेश पुलिस वाले अभ्यर्थियों के लिए कि यहाँ पर पंद्रह प्रतिशत अभ्यर्थी की भी वेटिंग लगाई जाएगी। चैनल पर नए थे तो सब्सक्राइब जरूर कर लें।